हलो फ्रेंड्स दसद विहान, 25 सेकेटरी एक्जाम के लिए इंपॉर्टन क्वेशन की सीरीज चल रही है, इन क्वेशन के माध्यम से आप टॉपिक्स और सब टॉपिक्स को देख सकते हैं, किस तरह से आपके एक्जाम में क्वेशन बनेंगे, फ्रेंड्स अगर आपका कोई अगर आप बेस्ट प्रफेशन करना चाते हैं, और अपनी सरकारी नोकरी फिक्स करना चाते हैं, तो यह है, हमकी टेम का नंबर, यहाँ पर वाट्स अप आप कर सकते हैं, फ्री टेस्ट चल रहे हैं, पंचाय सेकेटरी एक्जाम के लिए, यहाँ पर आपको डेटेल्स मिल जाएगी तो यहां पर आप वाट्सअप कर लेना फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन्स आपके स्क्रीन के सामने हैं दोस्तों जब भी आप वाट्सअप करो फ्री टेस्ट के लिए तो फ्री टेस्ट पंचैय रे करें जिसने हमारी टीम को पता चल जाता है फर्स्ट क्वेश्चन्स क्रांति कारी संक याविनव भारत की स्थापना के गए थी इम्पोर्टन क्वेश्चन्स है आपके हिरे माचल के एकजाम में बन चुका है friends important है जल्दी से बताईए the right answer is option number C यानि की महरास्टर दोस्तों यानि की अब यहां से हमने questions जो होगा वो topics और sub topics को जब हम आगे आने वाले videos में discuss करेंगे तब आप पर एक भी questions नहीं चूटेगा अभी इन questions के माधिम से आप topics देख सकते हैं friends यानि की अगर आप HB का national moment लेकर चलो या फिर India का national moment लेकर चलो या फिर 1857 की आगे की history लेकर चलो तो यान की हमारे बहुत सारे से questions और topics clear होगे जो आपके exam में बन रहे हैं और यहां से जो top 10 magazines important और repeated questions तीनों segment को हम verify करते हुए चले जाएंगे ठीक है तो जोड़े रहना like, share, subscribe जुरूर करिए next questions यहाँ पर रहेगा नेमलेखित में से कौन सा राज्य भारी सबसे भारी वर्षा प्रापत करता है very very important questions है in questions के in options के माध्यम से आपको बताना है friends सबसे ज़्यादा कहां पर होते हैं तो सभी को clear है ठीक है, लेकिन कई बार आज कल जो modified questions बन रहा है वो ऐसे इस तरह से बन रहा है यानि कि आपके पास options दे दी जाते हैं ठीक है, और options में से आपको select करना होता है first of all आपको मुझे comment करके यह बताना है कि सबसे ज़्यादा बर्षा कहां पर होती है ठीक है, ही माचल में कहां पर होती है यह भी आपने बताना है और इंडिया में कहां पर होती है यह भी आपने मुझे comment box में बताना है लेकिन options के माध्यम से the right answer is, क्या होगा very very important questions है मेगा लिया, clear, अगर आपने सोचा था और बिल्कुल सही हुआ तो well done दोस्तों, ठीक है next questions, math और English दोनों segments के लिए, daily science के लिए अब वर्ट सब कर सकते number आपको मैंने starting में बता दिया है निमलिकित में से किस अधिनियम ने भारत में सामपर्दाइक चुनाबी प्रस्ताव पेश किया था very very important questions है secretary के exam में दोस्तों इस तरह के questions बनेंगे और HPU ऐसे questions जरूर modified करेगा क्योंकि HPU जोगा, वो widely questions के लिए जिया ना जाता है बताइए इसका sayances क्या होगा the right answer is option number C यहनिकी Indian Council Act 1909 यह जरूर आपने पढ़के जाना है friends अगर मैं यहाँ पर बात करूँ Indian Council Act 1861, 1892, 1909 दोस्तों यह तीनों ही आपको पढ़के जाने है कोई कि यहाँ से questions बनते हैं आपके exam में ठीक है, concept अगर आपका clear होगा और आपको यह भी पता होगा कि पिछले 3 सालों में पांच सालों में कौनसे questions highlighted होए आपके exam में central level या फिर हमाचल के exam में तो आपको दोस्तों यह बात बिल्कुल clear होती है कि questions का किस तरह से आपके exam में पूछा जा सकता है ठीक है, the right answer is जैसे कि मैंने अभी आपको clear कर दिया है option number 6 is the right answer ठीक है, चली next निमिलिकित में से किस देश का अलिखित संभीधान है, ठीक है यानि कि unwritten constitutions ठीक है, बताना है आपको friends, important है, ध्यान देजिए questions के उपर, the right answer is option number B, यानि कि UK का unwritten constitutions है, clear चली next, 2011 में निमन में से किस राजह में सबसे अधिक लिंक अनुपात है very very important questions दोस्तों, highest sex ratio in 2011 की यहां पर बात हुई है, बताईए और friends, जितने भी census, यानि कि से जुड़े हुए questions होते हैं, चाही ही माचल से हैं या फिर इंडिया से हैं, आपके exam में direct questions होता है, ठीक है, यानि कि यह whole topic के categories में आता है ठीक है, बताईए, the right answer is option number A, यानि कि Tamil Nadu, clear, चली, next यहां पर देखते हैं, दियेगे पोशक तत्वा में से दूद एक खराव स्त्रोथ है, बताना है अगर यह questions गलत होता है तो सच मानिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पढ़ने की जुरूरत होगी friends, daily science का जोड़ा हुआ questions आईए, daily science आपके segment में रहेगी आपके HPU exam में यानि की 25 secretary exam में यह topic रहने वाला है अब friends, daily science जिसका clear नहीं है कौन-कों से questions important चल रहे हैं पिछले 6 मिनों में यही आपके exam questions पूछे जाएंगे, बताइए the right answer is, option number D, यानि की vitamin C यानि की इन में से एक दूद का ख्राब स्थरोत है, ठीक है, poor source ठीक है, चल यह next यहाँ पर देखते है सीमा संगठन, सडक संगठन का मुख्यालिय कहां है BRO की बात हुई है, यानि की border road organizations, ठीक है अभी highlighted भी है, क्योंकि आपको यह भी पता होना चाहिए कि रोतांग टनल किसके अंडर बनाई गई है, तो आपको पता होगा कि BRO के अंडर, ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर आपको मुझे यह बताना कि इसका संगठन का मुख्याले कहां पर, यानि की headquarters कहां पर है, ठीक है, इस तरह का questions आपके examiner direct बनता है, ठीक है बताइए, गलत नहीं होना चाहिए the right answer is, option number DN की, New Delhi, clear, चली, next यहाँ पर देखते हैं, किस भारती क्रिकट खिलाडी को, अरजुन अवार्ट 2016 से समानित किया गया है friends, important है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी clear किया है कि current face के दोतिन segments रहते हैं जो important होते हैं, ठीक है awards related यहाँ पर questions put up हुआ है options आपके सामने है, the right answer is options number A, यानि की अजिंक्या रहाने, दोस्तों topics देख लीजिए अभी आप, ठीक है, यानि की topics और subtopics और questions की category आप जरूर देखिए यहाँ पर, ठीक है क्योंकि जब हम descriptive or important questions और आपके लिए लेकर आएंगे, तो दोस्तों एक भी questions आपका नहीं छोटेगा, clear है लेकिन अगर आपको best preparations करनी है professionals के इंडर तो whatsapp करना, starting में उन्हें आपको number बता दिया है, और descriptive box भी चेक करिए, previous lectures भी आप अटेंड कर सकते हैं, ठीक है भारत के रास्टरपती पर महाभयोग लाया जा सकता है, very very important questions है, यानि की impeached by the, ठीक है, president किसमें लाया जा सकता है, और हिमाचल के exam में questions बहुत बार repeat हुआ है, लोकसवा में, पार्लिमेंट में, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने, या फिर none of this, बता रहा है हो questions किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है दोस्तों, रास्टरपती पर महाभयोग जो लाया जा सकता है, वो पार्लिमेंट के किसी भी house में लाया जा सकता है, यानकी लोकसवा, राजसवा, दोनों में से कोई भी हो सकता है, ठीक है तो आपको याद रखना है कि पाल लिमेंट, ठीक है चलिए, नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं निमले कितमें से कौन से नदी भारती शेत्र में उत्पन नहीं होती है, दोस्तों यहाँ पर बात हुई है इंपोर्टन है, ठीक है, बताइए इसका सही अंसर क्या होगा अब आपने मुझे क्या करना है, कमेंट करके बताना है कि ब्रहंपुत्र कहां से उत्पन होती है, ठीक है चली देखते हैं, कितने कुशन्स आप सही कर पा रहे हैї इंपोर्टन है, लेटिनेंट जनल के एसका टोच पहले थे क्या थे वो दोस्तों पहले, क्या वो गवशनर ओफ एच्पी थे लेटिनेंट गवशनर ओफ एच्पी थे, चीफ कमिशनर ओफ एच्पी थे या फिर चेर्मेन आफ दा HP Public Service Commission के थे दोस्तों, the right answer is option number D, यानि की चेर्मेन आफ दे हिमाचल पुदेश Public Service Commission यानि की HP, PSC के ये चेर्मेन थे ये ठीक है, पहले, ठीक है, याद रखना है इस तरह के questions आपके exam में directly बनते हैं कामरू, dash के सबसे पुराने पहाड़ी राज़े की राजधानी था important है, आपके हिमाचल के exam में questions बने हैं, ये important के साथ-साथ, history का questions यहां से put up हुआ है the right answer is option number D, इन की रामपूर, अगर आपका सही हुआ तो well done, क्योंकि दोस्तों HPU, widely questions put up करेगा questions की waiters आप देख सकते हैं शिमला में गेटी थेटर को dash वर्ष में खोला गया था important questions, highlighted questions, MCQs questions, इस तरह की questions आपके exam में पूछे जाएंगे बताइए, यो कि दोस्तों तीन district तो आपको बिल्कुल पक्या करके चलना है, शिमला, किनो और यहां का agriculture, यहां का art and culture, यहां का geography area यहां का history, सबसे जला questions exam में waiters रहेगी आपके हिमाचल प्रदेश इनिवस्टी के exam में, ठीक है तो शिमला तो one point पर आप लेकर चलना, ठीक है, चलिए next, यहां पर देखते हैं, इसका सही अंसस होगा 1887 में, ठीक है, चलिए next नाको जील, डैश जिले में है important है, गलत नहीं होना चाहिए किसी का भी questions गलत नहीं होना चाहिए the right answer is, option number A, यहां की किनो और, चलिए next यहां पर देखते हैं, महमूद गजनवी की सेनाव द्वारा, नस्ट किया गया कांगडा का, एक मात्र मंदिर को साथ था, important है बताइए इसका सेयंसस क्या होगा the right answer is, option number C, यहां की, ब्रजेश्वरी कांगडा में है, ठीक है, सभी को clear होगा यहां की, यहां से जो questions बनेंगे, temple, आपको भी याद करके जाना है, आटन culture से लेकर आपको जोग्राफी और history, economy यह सब कुछ पढ़के जाना है करन्ट फेस तक ठीक है, अब आपने क्या करना है, वाटसाप करिए hpg के अब की टीम को, वाटसाप करिए और साथ में, यह भी mention करिए free test, पंचायद secretary, ठीक है और साथ में आप paid courses भी join कर सकते हैं, full crash course professionals के अंडर, सरकारी नोकरी fix करने के लिए, क्योंकि vacances भी काफी जादा है, इसके साथ साथ आप अपनी strategy को और जादा modified और widely करोगे, conceptuals के साथ साथ, important और highlighted और MCQs दोनों read करके चलोगे, एक भी questions आपकर नहीं छोटेगा, what's up करे आप पूरी details के लिए, तो फिलाल दोस्तों इसके साथ जय हिंत, जय हमाचल